नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? A very good morning to all of you. दोस्तों आज के इस सेशन के अंदर हम design of steel structures जो है इसके अंदर रिवेटेड कनेक्शन का डिजाइन जो है ये पढ़ने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इस सेशन को। दोस्तों आप पढ़ रहे हैं Unacademy पे। Unacademy के ऊपर जो हमारे सेशंस हैं यूट्यूब के ऊपर और स्पेशल क्लासेस के ऊपर चलते हैं। यूट्यूब पर Monday to Friday nine A M हमारा टाइम रहता है, जिसके अंदर अभी design of steel structures हमने पढ़ना शुरू किया है। शाम को छह बजे आठ बजे हमारी Unacademy की स्पेशल क्लासेस होंगी, जिनके अंदर सिक्स पी एम सेशन के अंदर हम मिक्स्ड क्वेश्चंस करेंगे civil engineering के सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड, और एट पी एम के सेशन के अंदर steel जो डिजाइन है हमारा इससे रिलेटेड हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने वाले हैं। दोस्तों अगर आप Unacademy की ऐप के ऊपर पढ़ना चाहते हैं, Unacademy की फ्री स्पेशल क्लासेस के लिए आप Unacademy ऐप इंस्टॉल करने के बाद अपना गोल सेलेक्ट कर सकते हैं। आप किस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, गोल सेलेक्ट करने के बाद आप ट्राई Unacademy फॉर फ्री और इनवाइट कोड यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन। अगर आप Unacademy के सब्सक्रिप्शन पर पढ़ना चाहते हैं तो कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है, ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है, कितने ड्यूरेशन के लिए आपको सब्सक्रिप्शन चाहिए, and then you can use the referral code Sandeep double one, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ भी मिलेगा और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलता है Unacademy प्लेटफॉर्म पर थ्रू आउट द कैटेगरी आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, लेट us begin. और steel डिजाइन के अंदर बेसिक्स पढ़े हैं हमने अब तक, अब हम डिजाइन वाला जो पोर्शन है उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपको Unacademy की सेशंस के अंदर, चाहे यूट्यूब के सेशन हो, चाहे स्पेशल क्लासेस के हो, चाहे किसी भी एजुकेटर के हो, कोई भी Unacademy के चैनल के ऊपर हो, अगर आपको लगता है कि इसके अंदर कुछ इनअप्रोप्रिएट कंटेंट है जो कि एक एजुकेशनल वीडियो के अंदर नहीं होना चाहिए, तो वो आप रिपोर्ट कर सकते हैं। नीचे लिंक के अंदर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा जहां आप ये रिपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों steel और कंक्रीट जो है इनके अंदर डिफरेंस क्या है इसके बारे में हमने जाना था, एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है। टाइप्स ऑफ steel structures के अंदर हमने देखा था कोई फ्रेम्ड बिल्डिंग्स हो सकती हैं, इंडस्ट्रियल हमारे पास <clears throat> बिल्डिंग्स हो सकती हैं, rail road bridge, overhead tanks के बारे में हमने बात की थी, स्टैक्स या चिमनीज जो होती हैं इनमें steel structures जो है steel का यूज होता है, ट्रांसमिशन लाइन टावर हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो बहुत सारे स्ट्रक्चर्स steel से जो हम देखने को हमें मिलते हैं, इनके बारे में देखा हमने। फिर I S eight zero zero two thousand seven reaffirm two thousand seventeen आप डाउनलोड कर सकते हैं। रोल्ड स्टील सेक्शन क्या होता है, रोलिंग के प्रोसेस से जो सेक्शन बनते हैं, और इनमें आते हैं हमारे पास rolled steel beams and column जिनके अंदर I section का यूज कर सकते हैं। हमारे पास रोल्ड चैनल सेक्शंस हैं, एंगल सेक्शन जो कि इक्वल भी हो सकते हैं, इसके दोनों लेग अनइक्वल भी हो सकते हैं। टी सेक्शन के बारे में बात की हमने। हॉलो सेक्शन या ट्यूबुलर सेक्शन हमारा जो कि रेक्टेंगुलर, स्क्वायर या फिर सर्कुलर क्रॉस सेक्शन का हो सकता है, अंदर से ये हॉलो होगा। सॉलिड हमारे पास सर्कुलर और स्क्वायर या रेक्टेंगुलर सेक्शन होगा हमारे पास। फ्लैट्स और प्लेट्स, इनके बारे में हमने देखा। फिर आयरन और एल्यूमिनियम, इनकी प्रॉपर्टीज जो है इनके बारे में जाना, उनको कंपेयर किया। कार्बन कंटेंट जितना ज़्यादा डक्टिलिटी उतनी कम, ये हमने देखा था। फिर steel की बेसिक प्रॉपर्टीज, एल्यूमिनियम की बेसिक प्रॉपर्टीज, डेंसिटी क्या है, यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या है, मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी क्या है, ये आपको पता होना चाहिए। देन वी टॉक्ड अबाउट अलग अलग सेक्शंस जो हैं इनके डेजिग्नेशन, माइल्ड स्टील कर्व के बारे में हमने बात की, ओ से ए तक क्या है आपके पास, यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट, बी जो है इलास्टिक लिमिट, स्ट्रेस जो is directly proportional to strain up to proportionality limit, और उसके बाद बी पॉइंट जो है इलास्टिक लिमिट आ जाता है, यानी कि अगर आपने स्ट्रेस हटा दिया तो वापस अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में मटेरियल चला जाएगा, लेकिन अगर बी के बियॉन्ड स्ट्रेस लगा तो नहीं जाएगा, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आ जाएगा, इस प्लास्टिक रीजन के अंदर स्ट्रेन आ जाएगा, स्ट्रेन जो होगा वो प्लास्टिक टाइप का होगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद यील्ड प्लेट्यू, जहां बहुत ज़्यादा बहुत सारा स्ट्रेन देखने को मिलता है हमें, यहाँ स्ट्रेन हार्डनिंग रीजन, फिर नेकिंग रीजन, इनके बारे में हमने बात की थी। डब्ल्यू एस एम मेथड के अंदर हमने देखा था कि हम मटेरियल जो है उसके ऊपर जितनी उसकी कैपेबिलिटी है लोड्स को रेजिस्ट करने की उतना अलाउ ही नहीं करते हैं, हम वर्किंग स्ट्रेस बोलते हैं, या फिर ये कह लीजिए कि कितना लोड उसके ऊपर सप्लाई किया जाएगा अपॉन क्रॉस सेक्शनल एरिया, या फिर उसका यील्ड स्ट्रेस कितना है, मतलब जब आपने टेस्ट किया तो उसमें यील्डिंग होनी जब शुरू हुई तब अपॉन फैक्टर ऑफ सेफ्टी लगा दिया उसके ऊपर हमने, तब हम कहेंगे इतना स्ट्रेस जो है वो वर्किंग स्ट्रेस लेंगे, परमिसिबल स्ट्रेस इतना कंसीडर करेंगे। Plastic state limit state method के अंदर हम मटेरियल जो है उसके ऊपर पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो है इसका इस्तेमाल कर लेते हैं। इनको कंक्लूड करते हुए हमने चार पॉइंट्स जो हैं वो देखे थे कि अगर आपको एक्सियल स्ट्रेस एक्सियल डायरेक्शन में अगर आप कहेंगे तो एक्सियल डायरेक्शन में 0.60 एफ वाई इतना स्ट्रेस लगेगा, इतना अलाउड होगा, इतना परमिसिबल होगा, चाहे आप बात करिए, आप कह लीजिए उसे टेंशन के अंदर चाहे कंप्रेशन के अंदर। बेंडिंग में हमने बात की 0.66 एफ वाई इतना अलाउ करेंगे। शीयर के अंदर हमने बात की 0.40 एवरेज शियर स्ट्रेस के केस में, और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस के केस में 0.45 एफ वाई, बियरिंग स्ट्रेसेस के केस में 0.75 एफ वाई। ये वैल्यूज आपको याद रखनी है। पिच क्या होता है? फोर्स की डायरेक्शन में दो रिवेट्स का centre to centre distance, force के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में दो रिवेट्स का centre to centre distance gauge कहलाता है। फोर्स की डायरेक्शन में लास्ट वाली रिवेट, बिल्कुल इस एंड वाली रिवेट के ऊपर, अब ये प्लेट ऊपर रखी हुई थी, ये नीचे रखी हुई थी, तो इसको देख रहे हैं हम, तो बिल्कुल लास्ट वाली रिवेट जो है इससे एंड ऑफ द प्लेट तक का डिस्टेंस एंड डिस्टेंस, और इस इन्हीं रिवेट से यहां परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एज डिस्टेंस कहलाता है। बियरिंग स्ट्रेसेस क्या होते हैं? Contact to contact force transfer होता है, एक तरीके के ये कंप्रेसिव स्ट्रेसेस होते हैं, इनके बारे में हमने बात की थी। अलग अलग जॉइंट्स के बारे में देखा, एक के ऊपर एक प्लेट को रख दिया तो हमने इस बोल, इसको बोल दिया था कि ये लैप जॉइंट है। फिर हमने कहा था एंड टू एंड प्लेट्स को रखो इस तरीके से और उसके बाद उसके ऊपर कवर प्लेट प्रोवाइड कर दो, तो ये एंड टू एंड रखा इसको, तो हमने बोल दिया इसको बट जॉइंट, और इसके ऊपर एक कवर प्रोवाइड किया तो सिंगल कवर बट जॉइंट हो गया। सिंगल कवर बट जॉइंट के अंदर यहाँ पर इसेंट्रिसिटी तो नहीं आ रही क्योंकि line of action of force जो है वो तो सेम है, लेकिन ये कनेक्शन जो है हमारा यूनिफॉर्म नहीं है, या यूं कह लीजिए सिमेट्रिकल नहीं है। लेकिन अगर ऊपर भी और नीचे दोनों तरफ अगर हम कवर प्लेट प्रोवाइड करते हैं, यानी कि डबल कवर बट जॉइंट हो जाएगा, तो ऐसे केस में इसेंट्रिसिटी भी एलिमिनेट हो गई क्योंकि line of action of force जो है वो बिल्कुल सेम है दोनों तरफ का, और कनेक्शन जो है वो सिमेट्रिकल भी हो गया। फिर उसके बाद कनेक्शन में रिवेटेड, बोल्टेड और हमने बात की वेल्डेड कनेक्शन की, जिनमें से हम रिवेटेड कनेक्शन पढ़ना शुरू कर रहे हैं। फेलियर पूरे कनेक्शन का दो कारण से होता है। कनेक्शन का फेलियर जो होगा वो किस कारण से होगा कि जो हम कनेक्शन डिजाइन कर रहे हैं तो फास्टनर यानी कि रिवेट्स और दूसरा प्लेट जिनको ज्वाइन कर रहे हैं हम। अब रिवेट्स जो हैं वो फेल हो सकती हैं शियर में, रिवेट्स जो हैं वो फेल हो सकती है बियरिंग के अंदर। तो हम ये चेक करेंगे कि उसकी शियरिंग में और बियरिंग में जो है स्ट्रेंथ कितनी है, और इन दोनों की जो भी मिनिमम वैल्यू होगी उसे हम कह देंगे कि वो रिवेट वैल्यू है, उतने वैल्यू तक, उतने लोड तक रिवेट सेफ रहेगी। प्लेट की हमने बात की थी कि प्लेट जो है वो किस किस के अंदर फेलियर हो सकता है, उसका उसका फेलियर हो सकता है टेंशन या फिर टीयरिंग फेलियर हो सकता है, उसका उसका शियर फेलियर हो सकता है, उसका स्प्लिटिंग फेलियर हो सकता है और उसका बियरिंग फेलियर हो सकता है। अब हमें इन चार बातों के ऊपर ध्यान देना है। अगर हम सफिशिएंट एंड डिस्टेंस प्रोवाइड कर दें तो इनको एलिमिनेट किया जा सकता है, तो इनको डिजाइन करने की जरूरत नहीं है। फिर डिजाइन करने की जरूरत किसको बच गई, टेंशन के अंदर या टीयरिंग के अंदर उस प्लेट को हमें डिजाइन करने की जरूरत पड़ गई। अब इनको कंक्लूड कर लेते हैं कि इनको कैसे देखेंगे हम। फिर उसके बाद तो सिर्फ एक फॉर्मेलिटी है स्टेप बाय स्टेप सारी केस देखने का। अगर रिवेट के फेलियर को हम देख रहे हैं तो रिवेट के फेलियर को किस तरीके से देखा जा सकता है कि अगर शियरिंग के अंदर हम बात करेंगे तो रिवेट जो है वो कहां से कट रही है, आपको ये ऑब्जर्व करना है। अगर शियर ऑफ हो रहा है यहां से, यानी कि यहां का क्रॉस सेक्शन एरिया जो है वो इसको रेजिस्ट करेगा। और रिवेट्स के अंदर जब भी हम डिजाइन की बात करते हैं तो रिवेट्स में हम क्या बोलते हैं, रिवेट्स में जब भी हम डिजाइन की बात करते हैं तो हम ग्रॉस एरिया कंसीडर करते हैं या टोटल एरिया कंसीडर करते हैं। अब अगर इसका होल का जो एरिया है वो अगर उसका डायमीटर डी है तो उसका एरिया कितना होगा, pi by four D square. इतना एरिया है रिवेट का यहां जो रेजिस्ट कर रहा है उस पर्टिकुलर शियर फोर्स को जो इसको काट देने की कोशिश कर रही है। जैसे यहां पर अगर हमारे पास एक प्लेट थी, इसके ऊपर दूसरी प्लेट रखकर हमने इनको ज्वाइन करवा दिया, दो लाइंस ऑफ रिवेट हैं, साइड से देखेंगे तो हमें दो रिवेट से दिखाई देंगे, इसलिए ऐसे कुछ समझ लीजिए। तो अब इसकी जो शेयरिंग होगी, इसकी शेयरिंग होगी यहां से, यहां से ये रिवेट्स कट जाएंगे। तो इसको हम ऑब्जर्व करेंगे अगर, तो यहां पे क्या आ जाएगा, इतना एरिया रेजिस्ट करने वाला है, इतना एरिया रेजिस्ट करेगा। अगर रिवेट का जो मटेरियल है उसकी maximum permissible, maximum permissible stress की वैल्यू, उसकी मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू सिग्मा एस या एफ एस से भी डिनोट कर सकते हैं उसको हम, वो एफ एस है या सिग्मा एस है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो जितना स्ट्रेस वो बियर कर सकता है मल्टीप्लाइड बाय कितने एरिया से वो बियर करेगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा फोर्स जितना एक जगह से क्रॉस सेक्शन हमारे रिवेट का रेजिस्ट कर रहा है। तो शियरिंग के अंदर अगर हम उससे स्ट्रेंथ बतानी है, उसके ऊपर अगर हमें फोर्स बतानी है कि वो कितना फोर्स शियरिंग के अंदर बियर कर सकता है, तो कितना उसका मटेरियल की स्ट्रेंथ है मल्टीप्लाइड बाय कितने एरिया के ऊपर आने वाला है। अब रिवेट को देखना है हमें। अब रिवेट को देखिए आप, यहां पर एक रिवेट की बात हो रही है अभी, जितने नंबर ऑफ रिवेट्स अगर हों तो उनसे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो उतने रिवेट्स की स्ट्रेंथ आ जाएगी। अगर आपके पास अब टॉप व्यू से देखिए, एक प्लेट ऐसे रखी, इसके ऊपर दू-, दूसरी प्लेट रख दी और ऐसे हमने रिवेट से ज्वाइन करवा दिया। सिक्स रिवेट्स हमारे पास हैं। तो अगर पूरे जॉइंट की स्ट्रेंथ पूछे शियरिंग के अंदर, तो आपको पता है एक रिवेट की स्ट्रेंथ जो है वो कैसे बतानी है आपको, इस तरीके से मल्टीप्लाइड बाय सिक्स कर दीजिए तो ये पूरे जॉइंट की स्ट्रेंथ आ गई शियरिंग के अंदर। अब ये बात हो, होती है अगर आपने लैप जॉइंट प्रोवाइड किया, यानी कि एक जगह से शियरिंग अगर होती है तो। अगर शियरिंग जो है वो दो जगह से हो रही है, डबल शियरिंग हो रही है, एक प्लेट इस तरीके से रखी हुई थी, दूसरी प्लेट को आपने एंड टू एंड ऐसे ज्वाइन कराया, एक कवर प्लेट इसके ऊपर, एक कवर प्लेट इसके ऊपर, ऐसे प्रोवाइड की, और फिर उसके बाद आपने इनके अंदर रिवेट्स जो हैं वो लगा दी। लेट अस से दो लाइंस ऑफ रिवेट हैं इस तरफ या इस वाली प्लेट की तरफ भी दो, तो दो ही काउंट करेंगे हम लेफ्ट साइड। एक तरफ का हम ऑब्जर्व करते हैं डिजाइन करते हुए, सिमिलर यहां पर दूसरी तरफ बना देते हैं। तो इस तरफ अगर हम देख रहे हैं दो लाइंस ऑफ रिवेट है हमारे पास, और इनके अंदर अगर शेयरिंग आएगी तो रिवेट जो है वो कहां कहां से शियर ऑफ हो सकती है। रिवेट एक तो यहां से, एक यहां से। तो ऐसे केस में इस एक रिवेट की अगर मैं बात करूं, सिर्फ एक रिवेट की अगर मैं बात करूं, तो उसके अंदर जो शेयरिंग होगी, उस रिवेट के अंदर जो शेयरिंग होगी वो कहां से होगी, यहां से भी, यहां से भी। यानी कि इस बार हमारे पास दो ऐसे क्रॉस सेक्शन है जो कि रेजिस्ट करेंगे जो बाहर से शियर फोर्स आ रही है उसको। तो दो हमारे पास शियरिंग प्लेन्स हैं, दो शियरिंग प्लेन है, यहां से भी शियर ऑफ हो सकती है, यहां से भी शियर ऑफ हो सकती है। तो दो शियरिंग प्लेन है, एक शियरिंग प्लेन जो है वो कितना फोर्स रेजिस्ट कर सकती है, F S into pi by four into D square. तो अगर शियरिंग प्लेन से हमें ऑब्जर्व करना हो, कि शियरिंग प्लेन्स कितने हैं, तो आप इसे ऐसे रिप्रेजेंट कर देंगे कि दो शियरिंग प्लेन हैं हमारे पास। अब एक रिवेट की ये स्ट्रेंथ हो गई। अब जितनी रिवेट अगर आपको स्ट्रेंथ पूरे जॉइंट की बोले तो six into two into F S pi by four D square. Clear? इस तरीके से आपको करना है। तो रिवेट की स्ट्रेंथ हमने बता दी, किसके अंदर बता दी, शियरिंग के अंदर, कि कैसे कैलकुलेट करेंगे। अब इसी को वन बाय वन आगे ऑब्जर्व कर लेते हैं। देखिए रिवेटेड कनेक्शन, बाकी सारी कहानियां हैं, मेन जो आपको समझनी जो चीज है वो सिर्फ समझने वाली बात यही थी। लैप जॉइंट की बात कर रहे हैं, सबसे पहला case riveted connection. Riveted connection के अंदर हम कह रहे हैं कि स्ट्रेंथ हमें जॉइंट की बतानी है और एंटायर प्लेट के लिए कह लीजिए, एंटायर जॉइंट के लिए कह लीजिए, वो हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो shear strength of rivets lap joint. Lap joint कैसा होता है, एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट रखी हुई है और ये टॉप व्यू से आपको दिखाई दे रहा है। तो टॉप व्यू से आपको यहाँ पर सिक्स रिवेट्स जो हैं वो ऑब्जर्व हो रही हैं, छह रिवेट्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। एक रिवेट की स्ट्रेंथ कितनी, pi by four D square into F S, और कितनी रिवेट्स हैं उन्हें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो पूरे जॉइंट की स्ट्रेंथ जो आपके पास आ जाती है। अब बात आती है कि ये एफ एस कह लीजिए या फिर इसे हम सिग्मा एस से भी डिनोट कर देते हैं। तो परमिसिबल स्ट्रेस कितना है शियरिंग के अंदर रिवेट के लिए। अब रिवेट कौन सी, पावर ड्रिवन है, शॉप रिवेट है, फील्ड रिवेट है, कौन सी, तो 100, 90, 80 आपको पता ही है, तो ये वैल्यूज आप पुट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये वैल्यू आपके पास परमिसिबल शियर स्ट्रेसेस की वैल्यू ऑलरेडी हम वो टेबल के अंदर याद कर चुके हैं। अगर नहीं याद आ रहा कौन सी, तो मैं इन टेबल्स की बात कर रहा हूं, इस टेबल की बात कर रहा हूं। ठीक है, इतना आई होप क्लियर होगा आपको। तो पहला केस बहुत समझ समझ के करना है, बहुत ही समझ के कर लेंगे अगर आप, तो इनमें याद रखने वाला कुछ भी नहीं है। लिमिट स्टेट मेथड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे अल्टीमेट शियर स्ट्रेस की वैल्यू कंसीडर करते हैं, जो कि हमारे पास considering partial factor of safety, तो F U upon root three into one point two five. फिलहाल एक बार हम डब्ल्यू एस एम के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस करते हैं, फिर आपको एल एस एम के अकॉर्डिंग भी मैं क्वेश्चंस बता दूंगा। लेकिन Unacademy की जो स्पेशल क्लासेस हों उनको जरूर देखिएगा आप, जो फ्री होती हैं, जो शाम को छह बजे आठ बजे वाले सेशंस हैं, उनके अंदर इनसे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे हम। तो काफी सारी प्रैक्टिस की जरूरत है। ऑब्जेक्टिव के अंदर जो क्वेश्चंस हैं ठीक है, आप एक बार देखेंगे उनको देख के आप कर सकते हैं, लेकिन वो लॉन्ग टर्म तक याद रहे, बिना मेहनत याद रहे। मेंस के क्वेश्चन भी अगर आप करें फ्यूचर में तो वो बिना मेहनत आप उनको रिवाइज कर लें, तो उसके लिए जरूरी है कि अब प्रैक्टिस कर लें आप अच्छे से, क्योंकि सेम चीज उसमें रिपीट हो जाएगी, बार बार रिपीट हो जाएगी, अलग अलग केसेस से रिपीट हो जाएगी, तो आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी इसकी कि कैसे कनेक्शन जो है उसके अंदर फोर्सेस लग रहे हैं, कैसे उसे हमें डिजाइन करना है, कैसे उसके अंदर फैक्टर ऑफ सेफ्टी कंसीडर कर रहे हैं, कैसे वो उसकी सेफ्टी को इंश्योर किया जा रहा है ओवरऑल पूरे कनेक्शन की।
तो आई होप ये क्लियर होगा आपको कि एंटायर प्लेट की बात कर रहे थे और लैप जॉइंट के अंदर बात कर रहे थे। लैप जॉइंट में अगर हमने बात की तो प्लेट जो है, एक प्लेट कुछ इस तरीके से रखी हुई थी और दूसरी प्लेट इसके ऊपर हमने ऐसे रख दी। तो इसमें दो लाइन ऑफ रिवेट्स दिखाई दे रही हैं आपको, तो ये दो लाइन ऑफ रिवेट हमने इस तरीके से इनको ज्वाइन करा दिया। तो क्योंकि यहाँ पर शेयरिंग प्लेन एक ही था इसीलिए इसे टू से मल्टीप्लाई नहीं किया हमने। एन का यूज यहाँ पर है, कितने नंबर ऑफ रिवेट्स हैं। डी की बात करें तो डी आपको ऑलरेडी पता है, लास्ट सेशन के अंदर हम बात कर चुके थे कि ग्रॉस डाया होता है। ग्रॉस डाया का मतलब डायमीटर ऑफ होल। प्लेट के अंदर जो होल करेंगे आप उस रिवेट को इंसर्ट करने के लिए, तो वो रिवेट के नॉमिनल डाया से 1.5 mm ज्यादा होगा अगर रिवेट का डाया जो है अप टू 25 mm है, इंक्लूडिंग 25, और 25 से ज्यादा है तो प्लस टू करेंगे, नॉमिनल डाया प्लस टू। अब बात करते हैं नेक्स्ट, अगर आपको सिर्फ बताना है बियरिंग स्ट्रेंथ को, किसके लिए, एंटायर प्लेट के लिए बताना है आपको, बियरिंग स्ट्रेंथ बताना है वो किसके लिए, एंटायर प्लेट के लिए। अब बियरिंग स्ट्रेंथ पे आते हैं, रिवेट की बियरिंग स्ट्रेंथ। रिवेट की बियरिंग स्ट्रेंथ आप बताएंगे तो कैसे बताएंगे कि वो रिवेट जो है, जैसे इस तरीके से समझ लीजिए, एक प्लेट ये, दूसरी प्लेट ये और बीच में रिवेट। अब आप फोर्सेस लगा रहे हैं तो ये इसको खींचने की कोशिश कर रही है, या ये प्लेट का मटेरियल इस रिवेट के ऊपर यहां पर एक तरीके का कंप्रेसिव फोर्स लगा रहे हैं, तो रिवेट का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो क्रॉस सेक्शनल एरिया सर्कुलर से क्या हो जाएगा, एलिप्टिकल हो जाएगा। तो हम कह रहे हैं कि बियरिंग के अंदर वो फेल हो जाएगा। अब बियरिंग स्ट्रेस को कैसे कैलकुलेट करें? बियरिंग स्ट्रेस को कैलकुलेट करना सिंपल, कितना आपके पास एरिया है जो इसको रेजिस्ट करेगा, कितना आपके पास एरिया है जो इसको रेजिस्ट करेगा, मल्टीप्लाई कर दीजिए बियरिंग के अंदर उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, उस मटेरियल की स्ट्रेंथ कितनी है। अब एरिया रेजिस्ट करेगा वो कौन सा, ये प्लेट, ये प्लेट ऐसे, तो कॉन्टेक्ट फोर्स कैसे लग रहा है इस डायरेक्शन में, यानी कि कौन से एरिया की बात करेंगे जो प्रोजेक्टेड एरिया होगा, कौन से एरिया की बात करेंगे हम जो प्रोजेक्टेड वाला एरिया होगा, तो इस एरिया की बात कर रहे हैं हम, प्रोजेक्टेड वाले एरिया की। देखिए जब आप यहां पर इस रिवेट के ऊपर इस तरीके से इधर से आप अगर टॉर्च मारते हैं, अगर आप टॉर्च से लाइट थ्रो करेंगे इसके ऊपर, तो आपको कुछ इस तरीके से यहां पर सिर्फ इस शैंक वाले पोर्शन को आपको देखना है, क्योंकि यहां भी प्लेट है, यहां भी प्लेट है, प्लेट्स आपके पास हैं, तो इस तरीके से यहां पर प्रोजेक्टेड एरिया जो दिखेगा वो टी थिकनेस होगी प्लेट की और डायामीटर डी, ये प्रोजेक्टेड वाला एरिया होगा जो यहां से हम देखेंगे। अगर आप कोई भी सिलेंड्रिकल आइटम के ऊपर अगर आप टी थिकनेस और डी डायामीटर, अब थिकनेस कौन सी, एक प्लेट की, दोनों प्लेट की, या फिर उन दोनों में से जो थिनर है उसकी, तो उन दोनों में से जो थिनर है, मेन प्लेट में से जो थिनर प्लेट है उसकी थिकनेस कंसीडर करते हैं कि वहां से अगर बियरिंग के अंदर वो सेफ है तो पूरे में भी सेफ हो जाएगा हमारे पास।
तो इसीलिए हम उसकी स्ट्रेंथ जो हम बताते हैं, उसकी हम स्ट्रेंथ बताते हैं कि T into D area into F B. तो ये हमारे पास क्या आ गया कि कितना फोर्स वो बियर कर सकती है एक रिवेट, जितनी रिवेट्स वहां पर है बियरिंग के अंदर वो हम मल्टीप्लाई कर देंगे एन से। यहाँ पे कोई भी ऐसे शियरिंग प्लेन की तरह दो दो वाली कंडीशन जो है वो नहीं होती हैं। तो N into T into D into F B, T और sorry N number of plates और नंबर ऑफ रिवेट्स कितनी है यहाँ पर इसके ऊपर, टी जो है वो thickness of thinner main plate होता है, एफ बी परमिसिबल स्ट्रेसेस जो है बियरिंग के अंदर सेम उस टेबल से हम रेफर कर लेंगे यहाँ पर, और डी जो है वो ग्रॉस डाया ऑफ रिवेट होता है जिसकी वैल्यू हमें पहले से ये पता है। तो ये तो बार बार जो है रिपीटेड सारा डेटा आपको दिया गया है, आपको याद करने वाली चीज कितनी है वो सिर्फ ये, और वो भी समझ के करनी है कि बियरिंग फोर्स कैसे लग रहा है। सिंपल ये हाथों में ऐसे पेन लेने वाला एग्जाम्पल कि बियरिंग ऐसे लग रही है तो कौन सा एरिया आपको देखना है, सिंपल। अब tearing strength of plate, tearing strength of plate के लिए बस आप एक ये डायग्राम जो है इसको आप ध्यान से देखिए। अगर आप कोई नोटबुक जो है उससे पेज टीयर आउट करते हैं तो वो कैसे पेज जो है वो उसका मटेरियल जो है उसको कैसे रेजिस्ट करेगा, उसके क्रॉस सेक्शन में कितना एरिया अवेलेबल है इनटू उसकी टीयरिंग के अंदर स्ट्रेंथ कितनी है, वही करेगा। क्रॉस सेक्शन में कितना एरिया अवेलेबल है वो मल्टीप्लाइड बाय कितना उसकी स्ट्रेंथ है। आप ऐसे समझ लीजिए कि एक प्लेट है, उस प्लेट के अंदर आपने होल्स कर रखे हैं। जब आपने रिवेटेड कनेक्शन बनाया तो रिवेटेड कनेक्शन बनाने के लिए एक प्लेट ये थी, इसके ऊपर दूसरी प्लेट रख के इसमें आपने रिवेट्स जो है वो इंसर्ट कर दी। तो इसी प्लेट को ऑब्जर्व कर रहे हैं इसकी टीयरिंग के अंदर स्ट्रेंथ देखने के लिए। तो यहां होल था, यहां होल था, यहां होल था। अब जाहिर सी बात है कि अगर इस प्लेट के ऊपर टेंशन फोर्स लगेगी तो हमने टीयरिंग की बात क्या की थी कि टीयरिंग का मतलब क्या होता है कि जब फोर्स के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फेलियर आ जाएगा तो टीयर आउट होना बोल देते हैं। आप पेज को नोटबुक में से टीयर आउट करते हैं तो वो टीयर आउट कहां से होता है, जहां से वो स्पाइरल बाइंडिंग होती है उसकी, वहीं से टीयर आउट होता है। वहीं से टीयर आउट क्यों होता है, क्योंकि उसके अंदर यहां पर होल्स प्रेजेंट थे, या फिर ऐसे कह लीजिए कि वहां पर एरिया जो है वो सबसे कम अवेलेबल था जो रेजिस्ट करेगा। अब इस प्लेट को यहां से अगर आप चाहें कि वो कटे तो उसके लिए ज्यादा फोर्सेस की जरूरत होगी एज कंपेयर टू जहां पर होल्स हैं, या फिर अदर लैंग्वेज में हम बोलें तो कितना एरिया टीयरिंग के अंदर रेजिस्ट करेगा उसको, उस टीयरिंग को रेजिस्ट करेगा। इस प्लेट को अगर हम देखें तो ये प्लेट कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कि फोर्स जो है वो ऐसे लग रही है, इस डायरेक्शन में फोर्स इसके ऊपर लग रही है। हमने इसकी टीयरिंग को, अब ये जो था यहां से ऐसे इसको काट के देख रहे हैं तो इसको यहां से ऐसे खड़े होके हम ऐसे देख रहे हैं इस एरिया को। तो जब इस एरिया को ऐसे देख रहे हैं यहाँ से, तो यहाँ से ये वो एरिया, इतना एरिया और इतना एरिया, ये वो एरिया है जो टीयरिंग को बचाने वाला है। अब ये एरिया टीयरिंग को बचाने वाला कितना है? अगर प्लेट की विड्थ जो है वो बी है, या फिर इसमें देख लीजिए आप यहाँ पर कि अगर आप इसको देख रहे हैं तो यहाँ पर ये रिवेट, यहाँ भी रिवेट, यहाँ भी रिवेट, तो जो बच गया ये एरिया, जो बच गया यहाँ पर एरिया, वो इसकी टीयरिंग को बचाएगा। अब प्लेट की जो विड्थ है वो अगर बी है, एक रिवेट का डायामीटर अगर डी है, तो हम कह देंगे, और ये थिकनेस जो है अगर टी है प्लेट की, तो हम कहेंगे कि बी को मल्टीप्लाई करो टी में से, और फिर ये वाले जो एरियाज है इनको सब्ट्रैक्ट कर दो, या यूँ कह लो कि बी में से इधर का डी डिस्टेंस, ये डी डिस्टेंस, ये डी डिस्टेंस माइनस कर दो, तो बी में से थ्री डी कर रहा हूं अभी इस डायग्राम के अकॉर्डिंग, जितने भी रिवेट्स हो यहाँ पर उनको कंसीडर करना है हमें। बी में से थ्री डी को माइनस करो और टी से मल्टीप्लाई कर दो, ये वो एरिया है, ये जो व्हाइट में आपको यहाँ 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 और यहाँ ये दिखाई दे रहा है, ये इसकी टीयरिंग को बचाएगा। इस डायग्राम के अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो पूरी बी में से एक डी ये माइनस करना है, एक डी ये माइनस करना है, एक डी ये माइनस करना है, थिकनेस से मल्टीप्लाई कर देना है, जिससे कि ये एरिया बचा हुआ एरिया जो कि इसकी टीयरिंग को बचाएगा। तो इतना बचा हुआ एरिया है और टीयरिंग के अंदर उस प्लेट की स्ट्रेंथ कितनी है उससे मल्टीप्लाई कर दो, तो ये एफ टी जो है ये प्लेट की स्ट्रेंथ आएगी। यहाँ पर ऊपर वाला हमने कहा था कि फेलियर पूरे कनेक्शन का या तो रिवेट के फेल होने के कारण या प्लेट का। रिवेट का शेयरिंग और बियरिंग में देख लिया, प्लेट का सिर्फ टेंशन में हमें देखना है, या टेंशन या टीयरिंग के अंदर वो फेल ना हो जाए, तो इसको सेव करवाने के लिए हम यहां पर टेंशन के अंदर देखेंगे कि एरिया कितना है जो इसको बचाएगा। तो टेंशन में एरिया कितना है ये कैसे देखेंगे, बी में से विड्थ ऑफ द प्लेट जो है उसमें से माइनस कर देंगे हम कि कितना एरिया इसको, एरिया ऑफ होल्स जो है यहाँ पर जितने एरिया में होल जो है वो प्रेजेंट थे उसके अलावा वाला एरिया। समझ में आ गया। अब इसको याद रखने की जरूरत नहीं है कि B minus three D into T into F T कितने डी, वो आपको बस ऑब्जर्व करना है कि कनेक्शन जो है उसका अरेंजमेंट क्या दे रखा है आपको, उसके अकॉर्डिंग आपको ऑब्जर्व करना है। अब नेक्स्ट एन वन, एन वन क्या है, total number of rivets at critical section. अब क्रिटिकल सेक्शन कौन सा है उसके बारे में बात करेंगे। T thickness of thinner main plate होता है, बस ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। T is thickness of thinner main plate, क्योंकि जो थिन वाली प्लेट होगी वो पहले टीयर आउट हो जाएगी, तो इसीलिए सेफ्टी करवानी है हमें, सेफ रखना है अगर उसको, तो हम टीयरिंग स्ट्रेंथ किसके अकॉर्डिंग बताएंगे, थिनर के अकॉर्डिंग।
दो प्लेट है, एक थिन है एक थिक है, उसकी थिकनेस ज़्यादा है दूसरे की। अब उनके ऊपर फोर्स लगाने जा रहे हैं तो आप क्या कहेंगे कि बड़े वाली तो नहीं टीयर आउट होगी, बड़े वाली तो सेफ रहेगी, छोटे वाली फेल ना हो जाए इसके लिए उतना ही फोर्स लगाओ जितना वो छोटे वाली सहन कर पाए। यानी कि छोटे वाली का क्रॉस सेक्शन वाला जो एरिया जो टीयरिंग में उसको प्रोटेक्ट करेगा, ये एरिया कम होगा थिकनेस कम होने के कारण। तो इसीलिए हम थिनर प्लेट के अकॉर्डिंग जो है टीयरिंग स्ट्रेंथ वो बताते हैं। Thickness of thinner main plate, B is width of plate, permissible tensile stress. तो इन ऑल अगर हम कंक्लूड करें तीनों बातों को, तो आपको सिंपल सा एक थ्री डी डायग्राम बना लेना है कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए। कैसा डायग्राम बना लेना है, सिंपल ऐसे इस तरीके से एक प्लेट बना लीजिएगा आप, और इस प्लेट के अंदर ऐसे एक रिवेट जो है ये आप यहाँ पर ऐसे ये भी ड्रॉ कर लीजिए। एक रिवेट, तीन रिवेट, जितनी आप बनाना चाहें वो बना लीजिए आप, जितना भी कनेक्शन के अंदर दिया हो उतनी बना सकते हैं आप। अब आपको सबसे पहले इसकी शियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ बतानी है, तो शियरिंग में आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि वो शियर हो जाती है, कट जाती है, उसका सर्कुलर क्रॉस सेक्शन एरिया जो है वो उसको प्रोटेक्ट करेगा। तो शियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ बताने के लिए simple pi by four into D square, ये इतना एरिया है, परमिसिबल स्ट्रेंथ उस मटेरियल की सिग्मा एस है, तो इतना फोर्स वो रेजिस्ट करेगी। जितने भी रिवेट्स हैं उनसे मल्टीप्लाई कर दो कि एन रिवेट्स हैं आपके पास, वन या टू, यानी कि सिंगल शेयरिंग हो रही है या डबल प्लेन बन रहा है शेयरिंग का, उसके बाद उससे भी आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो ये आपके पास शेयरिंग के अंदर वो इतना फोर्स लग सकती है, ले, ले सकती है। फिर इसके ऊपर बियरिंग यानी कि कॉन्टैक्ट फोर्स, कॉन्टैक्ट फोर्स की बात करेंगे तो एक रिवेट को देखेंगे और उस रिवेट का प्रोजेक्टेड एरिया यहां से प्रोजेक्ट करेंगे तो प्रोजेक्टेड एरिया हमारे पास कितना है वो ऑब्जर्व करेंगे। तो ये हमारे पास टी थिकनेस हो जाएगा, डी जो है यहाँ पर इसका डायामीटर, तो वो प्रोजेक्टेड एरिया देख लेंगे, तो D into T into F T या फिर एफ एस, और यहां पर होगा एफ बी, बियरिंग के अंदर जो परमिसिबल स्ट्रेंथ है उसकी। तो ये हमारे पास रिवेट की बियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ आ गई। इन दोनों में से जो लीस्ट होगी वो हम कहेंगे कि वो उस रिवेट की वैल्यू है, रिवेट वैल्यू है, इतना लोड रिवेट बियर कर सकती है। अब बात करते हैं प्लेट की, तो प्लेट की टीयरिंग के अंदर जो उसको बचाएगा वो एरिया कौन सा है, ये वाला एरिया है। अगर इस प्लेट की विड्थ जो है वो विड्थ बी है, इस प्लेट की थिकनेस जो है वो टी है, तो बी इंटू टी करके और उसके बाद जितने एरिया में यहाँ प्लेट का मटेरियल नहीं है, या यूं कह लीजिए जितने एरिया में होल था उसको माइनस कर दीजिए, तो हम कहते हैं कि बी में से माइनस कर दो। अगर इस केस में मैं यहाँ पे एक ही रिवेट दिखा रहा हूँ तो एक डायामीटर माइनस कर दो, मल्टीप्लाइड बाई टी कर दो, मल्टीप्लाइड बाई सिग्मा डी या प्लेट की टीयरिंग स्ट्रेंथ कर दो, तो इतना लोड जो है वो टीयरिंग में हम लगा सकते हैं कि हमारी प्लेट टीयरिंग में फेल ना हो। ठीक है, हाँ जी, शुक्रिया दोस्त।
शादी मेरे ब्रदर की थी और इसीलिए दो, पिछले चार पाँच दिन से सेशन जो है हमारे सिर्फ एक दो एक दो सेशन हो पा रहे थे, अभी रेगुलर चलेंगे। ठीक है, समझ में आ गया। अब टीयरिंग के अंदर स्ट्रेंथ को थोड़ा और देख लेते हैं। टीयरिंग के अंदर अगर आपको स्ट्रेंथ जो है वो बतानी है, यहां पर अगर एक रिवेट है, यहां पर दो रिवेट है, यहां पर तीन रिवेट है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। आपको सेक्शन वन पे अगर टीयरिंग स्ट्रेंथ बतानी है तो सेक्शन वन पे टीयरिंग स्ट्रेंथ कैसे बताएंगे? ऑब्वियसली फोर्स इस डायरेक्शन में लग रही है। फोर्स किस डायरेक्शन में लग रही है? इस डायरेक्शन में ऐसे फोर्स लग रही है। अब आपको सेक्शन वन के ऊपर स्ट्रेंथ बतानी है। अगर प्लेट की विड्थ बी है तो बी में से माइनस करेंगे आप, सेक्शन वन के ऊपर कितने होल्स हैं? एक, तो बी में से डी माइनस करेंगे और उसे मल्टीप्लाई कर देंगे टी, फिर उसके बाद सिग्मा टी या फिर एफ टी से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। तो ये इतना फोर्स टीयरिंग के अंदर सेक्शन वन पे वो बियर कर सकता है। सेक्शन टू पर कितना एरिया अवेलेबल होगा जो इसको रेजिस्ट करेगा स्टीयरिंग को, तो बी में से टू माइनस कर देंगे तो बी माइनस टू डी हो जाएगा into T into sigma T, इतनी टीयरिंग स्ट्रेंथ सेक्शन टू पर मिलेगी। फिर सिमिलरली बी में से थ्री डी माइनस कर देंगे into T into sigma T, ये हमारे पास टीयरिंग स्ट्रेंथ आ जाएगी सेक्शन थ्री पर। Done, simple. Riveted connection में इतना ही करना था जहां पर दिमाग की जरूरत थी, बाकी तो बस उसको कॉपी पेस्ट करना है, केसेस चेंज होते जाएंगे। ये हमने बताया था किसके लिए, फॉर एंटायर लेंथ या फिर एंटायर जॉइंट के लिए, पूरे जॉइंट की स्ट्रेंथ बताई हमने, पूरे जॉइंट की, यानी कि पूरे इसकी स्ट्रेंथ कितनी है। अगर गेज लेंथ या पिच लेंथ के लिए पूछे आपसे, गेज लेंथ या पिच लेंथ के बराबर की जगह में स्ट्रेंथ बताओ, तो गेज लेंथ या पिच लेंथ के लिए अगर हम बात करें तो इतनी जगह में बताओ, तो इतनी जगह में आपको अगर ऑब्जर्व करना है तो आप देख लीजिए कितनी रिवेट्स हैं उसमें। जैसे फॉर गेज लेंथ और pitch length, if we have to find shear strength of rivets in case of lap joint या जहां पर सिंगल शेयरिंग हो रही है, pi by four D square into F S, एक रिवेट की शेयरिंग के अंदर स्ट्रेंथ, कितनी रिवेट्स हैं आपके पास यहां पर, वो आ जाएगा एन। अब एन का मतलब यहां पर क्या है, एन हो जाएगा कितनी नंबर ऑफ रिवेट्स इस शेडेड रीजन के अंदर है। सिर्फ गेज लेंथ की प्लेट के लिए डिजाइन करके बताओ, सिर्फ गेज लेंथ के लिए आप बताओ कि कितना स्ट्रेंथ है, तो सिर्फ इतनी लेंथ ऑफ प्लेट के लिए कंसीडर कर रहे हैं, बाद में बात कर लेंगे ओवरऑल पूरे सेक्शन की। तो सिर्फ गेज लेंथ के लिए देखेंगे तो इस गेज लेंथ के अंदर, अब गेज लेंथ में तो सर ऐसे आएगा, गेज लेंथ तो दो रिवेट के सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस होती है, एक रिवेट ये, दूसरी रिवेट ये, तीसरी रिवेट ये, तो गेज लेंथ तो यहाँ से यहाँ का होता है। इनके बीच की स्ट्रेंथ कैसे बताएंगे, ये तो इधर आधी रिवेट आएगी, इधर से भी आधी रिवेट आएगी, तो इफेक्टिवली एक रिवेट बन रही है ना। तो गेज लेंथ के बराबर के डिस्टेंस के लिए आपको बताना है यहाँ पर, तो जितना गेज लेंथ होता है उतने डिस्टेंस के अकॉर्डिंग, या यूं कह लीजिए कि वहां पर एक रिवेट के अकॉर्डिंग आपको बताना है क्रॉस सेक्शन में सिर्फ यहाँ पर। फिर आप कैसे ऑब्जर्व करेंगे इसको, इसको हम ऐसे ऑब्जर्व करेंगे कि एक रिवेट के लिए अकॉर्डिंग यहाँ पर बताओ, इस पर्टिकुलर सेगमेंट में, इस पर्टिकुलर रीजन में जितने रिवेट्स आ रही हैं उसके अकॉर्डिंग बताओ। तो इसके अकॉर्डिंग बताएंगे। अब आपके पास यहाँ पर दो लाइन ऑफ रिवेट है, पहली ये दूसरी ये, तो इसके अकॉर्डिंग दो लाइंस आ रही हैं यहाँ पर इस लेंथ के अंदर, तो इसे उसी अकॉर्डिंग मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पर टू वैल्यू हो जाएगी। तो सिंगल शियरिंग के अंदर या लैप जॉइंट के अंदर बात कर रहे हैं अभी तो हम यहाँ पे किसके अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, लैप जॉइंट ही चल रहा है हमारा टॉपिक। फिर उसके बाद बियरिंग स्ट्रेंथ, बियरिंग स्ट्रेंथ जब आप कैलकुलेट करेंगे तो बियरिंग स्ट्रेंथ के अंदर यहाँ पर आपके पास क्या आ जाएगा, इसी क्रॉस सेक्शन के अंदर कितनी है रिवेट्स, एक रिवेट की बियरिंग स्ट्रेंथ कितनी है, T into D into F B कह लीजिए, या सिग्मा बी से भी हम इसको डिनोट कर सकते हैं। टीयरिंग स्ट्रेंथ, अब इसमें आइए, टीयरिंग स्ट्रेंथ के अंदर आप यहां से देख रहे हैं, टीयरिंग स्ट्रेंथ के अंदर देखिए, टीयरिंग स्ट्रेंथ में हमने कहा कि अगर आपको गेज लेंथ के लिए चाहिए टीयरिंग, तो यानी कि सिर्फ इसको और इसको, इसके बीच के इतनी सी प्लेट को आपको ऑब्जर्व करना है, गेज लेंथ के बराबर की विड्थ को ही अगर आपको ऑब्जर्व करना है, इतनी ही विड्थ को अगर आपको ऑब्जर्व करना है तो कौन सा एरिया ऐसा है। अब हम बाकी प्लेट को भूल जाओ, हमें सिर्फ ये पूछा गया है कि इतनी सी विड्थ वाली रीजन की स्ट्रेंथ बता दो बस, और इसका कुछ और मतलब नहीं है। बस ये कह रहा है कि फॉर गेज लेंथ या पिच लेंथ, यानी कि इतनी सी लेंथ ऑफ प्लेट के अकॉर्डिंग आप बता दो। तो इसके लिए बात कर रहे हैं, तो इसका अगर गेज डिस्टेंस जी था, ये वाला एरिया इसको प्रोटेक्ट करेगा, बस इतना सा, थोड़ा सा इधर से थोड़ा सा इधर से, जी में से एक डायामीटर माइनस कर दो, multiply by thickness of this plate. G में से एक डायामीटर माइनस कर दो, multiplied by thickness multiplied by maximum permissible strength, या मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस कह लीजिए, या फिर उस मटेरियल की स्ट्रेंथ कितनी है टीयरिंग में, उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए। सिग्मा एस, देखो अगर हम लिख रहे हैं सिग्मा एस, इसको हम सिग्मा एस भी लिख देते हैं या फिर एफ एस भी लिख देते हैं। ये तो है कि शियरिंग के अंदर उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, वो मटेरियल शियरिंग में कितना लोड ले सकता है। तो या तो ये कह लो शियरिंग स्ट्रेंथ, या फिर बेटर वर्ड क्या होगा कि मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस, इतना अलाउ करेंगे हम, शियरिंग स्ट्रेंथ कह लीजिए, या फिर इतना मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस है उस पर्टिकुलर मटेरियल के लिए और उस रिवेट के लिए या प्लेट के लिए इतना मैक्सिमम स्ट्रेस दे सकते हो आप उसको। तो ये हमने बात की थी, जैसे steel के अंदर उसकी यील्डिंग जो है वो शुरू होती है एफ वाई पे, लेकिन हमने कहा कि point six zero F Y axial tension या कंप्रेशन के अंदर उसके ऊपर इतना स्ट्रेस आना चाहिए, बस इससे ज्यादा ना आए। तो हम यहां पर उन वैल्यूज की बात कर रहे हैं। अब sigma S F S, sigma B लिख दीजिए या फिर एफ बी लिख दीजिए, ये बियरिंग के लिए होता है, और सिग्मा टी या ए टी भी लिख सकते हैं एक्सियल टेंशन, और एफ टी लिख लीजिए। ये हम टीयरिंग के अंदर या फिर टेंशन फेलियर के अंदर हम बात कर रहे हैं कि उसके अंदर मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस जो है वो कितना है, इतना अलाउ करेंगे। क्लियर? इसके अलावा किसी को कुछ नहीं समझ में आया तो पूछ लीजिए। शादी बर्बादी, ये जो लोग ऐसे बातें करते हैं ना, शादी के बाद जिंदगी तबाह, शादी बर्बादी, शादी के नेक्स्ट डे इनके पोस्ट होते हैं new beginning, new life, best husband of the world या बेस्ट अभी in the world, best wife ही, पता नहीं क्या क्या टर्म्स यूज करते हैं। तो टाइम के अकॉर्डिंग जो है सब बातें चेंज हो जाती हैं इनकी। फिर जब स्टार्टिंग में जो बातें बोलते होते हैं, कैसी बातें, अपनी लाइफ है, अपना करियर होता है, खुद का स्टैंड होता है, खुद की कोई बात होती है, खुद के अकॉर्डिंग चॉइस होना चाहिए, हमारी लाइफ है, हम डिसाइड करें कब शादी करनी है कब शादी नहीं करनी है। शादी होने के बाद एक टाइम होता है यार, कर लेनी चाहिए सही टाइम पर, है ना। सब चीज़ों का एक टाइम होता है, डिसीजन लेना चाहिए। फिर कुछ भी कुछ भी बात कर लो कि अरे तुम्हारा तो बेबी है, इतनी जल्दी बड़ा हो गया। हाँ सही है, थोड़े दस थोड़े साल में और बड़ा हो जाएगा, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेगा। शादी जल्दी करने के फ़ायदे हैं कुछ तो। तो बाद में वो अपने आप का जो भी डिसीजन होता है उसको जस्टिफाई करते हैं। पहले जो होता है उसमें पहले कर लेते हैं, बाद में जो होता है बाद में कर लेते हैं। फ़र्क ये है कि आप कितना इन्फ्लुएंस हो जाते हैं उनसे।
रिवेट और बोल्ट तरीका वही है, बस जो हमारी पैटर्न है वो अलग हो जाएगा, एरिया कौन सा वहां रेजिस्ट कर रहा है वो अलग हो जाएगा, बोल्ट्स की जो वहां पर मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेसेस की वैल्यू, स्ट्रेंथ की वैल्यू, या ग्रेड ऑफ बोल्ट्स जो है उनकी बातें हो जाएंगी वहां पर। तरीका वही रहेगा। टेंशन फेलियर अगर होगा प्लेट का, अगर हम बियरिंग के अंदर बात कर रहे हैं, शेयरिंग में बात कर रहे हैं, तो बातें लगभग वही चलेंगी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, स्पीड बढ़ा देते हैं हम क्योंकि समझ में आ गया है सबको, तो इसीलिए अब आपको सिर्फ और सिर्फ जो काम करना है वो सबसे पहले ये करना है, जॉइंट को ऑब्जर्व करना है। जॉइंट कैसा है, लैप जॉइंट है, डबल कवर बट जॉइंट है। लैप जॉइंट है तो इसका मतलब शेयरिंग तो सिर्फ यहां से होगी एक जगह से, अगर डबल कवर बट जॉइंट है तो दो जगह से शेयरिंग होगी। बियरिंग का देखना है तो प्लेट का आपको रिवेट का प्रोजेक्टेड वाला एरिया ऑब्जर्व करना है। अगर आपको बियरिंग के अंदर फेलियर तो प्लेट जो आपके रिवेट है उसका बियरिंग के अंदर प्रोजेक्टेड वाला एरिया देखेंगे। टीयरिंग फेलियर ऑफ प्लेट के लिए आपको ये देखना है कि कितना एरिया जो है वो टीयरिंग को बचाएगा जब वो टीयर आउट होगी प्लेट अगर। अब डबल कवर बट जॉइंट में बस चेंज यहां पर ये आ गया कि अगर शियर स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं तो शियरिंग यहां भी हो रही है, शियरिंग यहां भी हो रही है, दो शियरिंग प्लेन आ गए, तो पहले टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। एक रिवेट जो है वो pi by four D square into F S, एक रिवेट इतनी शेयरिंग में स्ट्रेंथ दे रही है, जितनी रिवेट्स हैं आपके पास उनसे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो पूरे जॉइंट की आ जाएगी। गेज लेंथ पिच लेंथ में पूछे तो गेज या पिच लेंथ के अंदर कितनी रिवेट्स हैं उनसे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो उतने रिवेट्स की। और क्योंकि हर एक रिवेट जो है वो दो एरिया कंट्रीब्यूट कर रही है, दो जगह आके ये फोर्स जो है डिवाइड हो जा रही है, या यूं कह लीजिए कि दो एरिया के ऊपर यहां पर फोर्स को काम करना पड़ेगा तब जाके शेयरिंग होगी, तो टू से मल्टीप्लाई हम यहां पर कर रहे हैं इसकी बियरिंग, इसकी शेयरिंग के अंदर स्ट्रेंथ के लिए। बाकी सारी चीजें सेम ही चलेंगे यहां पर। डबल कवर बट जॉइंट के अंदर बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट्स की अगर हम बात करेंगे तो यहां पर कोई टू से मल्टीप्लाई नहीं करना है कि डबल आपके पास यहां पर बियरिंग हो रही है। बियरिंग का यहां पर देखेंगे हम किसके अकॉर्डिंग कि जो थिनर प्लेट होगी। अब थिनर प्लेट भी यहां पर हमारे पास कौन सी आ गई, एक तो कवर प्लेट्स आ चुकी है, एक आ गई ये मेन प्लेट। लैप जॉइंट के अंदर ये भी मेन प्लेट थी, ये भी मेन प्लेट थी। मेन प्लेट का मतलब कि जो भी हम मेंबर को डिजाइन कर रहे हैं, जो भी चीज हम steel की बना रहे हैं, steel का जो भी स्ट्रक्चर बना रहे हैं, उसका मेन मेंबर है। कवर प्लेट्स का काम सिर्फ ये है कि उन मेन मेंबर्स को ज्वाइन करवाने का काम हो गया यहाँ पर। तो ये मेन प्लेट, मेन प्लेट, तो इनमें तो दोनों ही मेन थी और इनमें से हमने थिनर को कंसीडर कर लिया। लेकिन यहां पर ये भी मेन प्लेट, ये भी मेन प्लेट, ये कवर प्लेट, ये कवर प्लेट, तो हमने कहा था कि हमें डबल कवर बट जॉइंट के अंदर कवर प्लेट्स की थिकनेस इतनी प्रोवाइड करनी है कि कवर प्लेट्स फेल ना हो जाए, मेन चाहे फेल हो जाए। तो कवर प्लेट्स फेल ना हो इसके लिए हमने कहा था सम ऑफ कवर प्लेट्स जो है वो मेन प्लेट से ज्यादा होना चाहिए। अब यहां पर अगर हम कहेंगे तो यहां पर हम बोलते हैं कि जो एरिया बियरिंग के अंदर रेजिस्ट करवाएगा तो टी इंटू डी, फिर मल्टीप्लाई कर देंगे उसे एफ बी से। तो यहाँ पर टी जो कंसीडर की जाती है, थिकनेस जो कंसीडर किया जाता है वो मिनिमम होता है थिकनेस ऑफ कवर प्लेट्स या फिर thickness of thinner main plate, thickness of sum of cover plates या फिर thickness of thinner main plate. Cover plates को तो एक साथ देखेंगे कि इनकी थिकनेस मेन प्लेट की थिकनेस से ज्यादा हो, और कवर प्लेट्स को तो हम एक साथ देख रहे हैं और मेन प्लेट में से मिनिमम वाले को कंसीडर कर रहे हैं बियरिंग के लिए। नेक्स्ट आती है tearing strength of plate. Tearing strength of plate के अंदर यहाँ पर कोई चेंज नहीं है, प्लेट की टीयरिंग होगी। प्लेट की टीयरिंग के लिए हम ये इंश्योर कर देते हैं कि थिकनेस ऑफ कवर प्लेट्स ज्यादा है मेन प्लेट से, तो वैसे ही ये तो हट गया यहाँ से, इनमें से थिनर वाली कंसीडर कर लेते हैं। या ओवरऑल अगर हमें किताबी भाषा में लिखना हो तो हम ऐसे लिख देंगे कि minimum of thickness of thinner main plate या फिर सम ऑफ कवर प्लेट्स थिकनेस, कि दोनों प्लेट में से, दोनों मेन प्लेट में से फेल होने की गुंजाइश पहले किसकी है, तो थिनर की है, तो या तो थिनर को कंसीडर करो और फिर इन दोनों में से ये भी कवर प्लेट्स भी ना फेल हो तो कवर प्लेट्स को हमेशा एक साथ देखते हैं तो इनका सम लेते हैं हम, तो minimum of thickness of thinner main plate या फिर sum of cover plates thickness, ये आपको कंसीडर करना है। अब वही गेज लेंथ पिच लेंथ के लिए बात करेंगे तो गेज लेंथ के अंदर कितनी रिवेट आ रही है, शीयरिंग में बस चेंज जो आ गया क्योंकि डबल कवर बट जॉइंट था तो दो शीयरिंग प्लेन बनते हैं वही, और फिर उसके बाद इस शेडेड रीजन के अंदर कितनी रिवेट्स आ रही हैं ये देख लीजिए यहाँ पर, तो आपके पास आ जाएगा शीयर के अकॉर्डिंग। बियरिंग के अकॉर्डिंग देखेंगे तो बियरिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर शेडेड रीजन के अंदर कितनी रिवेट्स आ रही हैं, यानी कि एक रिवेट बियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ देती है इतनी, जितनी रिवेट्स हैं उनसे मल्टीप्लाई कर लो, और टी की वैल्यू ऑब्वियसली वही हो जाएगी, मिनिमम कंसीडर करनी है, minimum of thickness, minimum main plate में से जो मिनिमम होगी या फिर सम ऑफ कवर प्लेट जो है उनमें से, तो इन सब में से मिनिमम आइडियली जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए, सबसे जो मिनिमम आनी चाहिए वो मेन प्लेट की दो प्लेट जो है उनमें से जो थिनर वाली है वो वैल्यू टी की वैल्यू कंसीडर की जानी चाहिए अगर हम खुद डिजाइन करते हैं तो, ठीक है। क्योंकि अब अगर आपको बताया गया है कि आपको कनेक्शन डिजाइन करके देना है और हम प्लेट ये ये यूज कर रहे हैं, जो भी आपका क्लाइंट है उसने बताया कि हम एक थिनर मेन प्लेट, एक जो थिकर मेन प्लेट ये यूज कर रहे हैं, आपको एक कनेक्शन डिजाइन करके देना है, तो आप कहेंगे कि इन दोनों में से थिन कौन सी है, ये वाली है। और फिर आप कहेंगे कि क्योंकि मुझे काम दिया गया है इस कनेक्शन को डिजाइन करने का, तो मैं तो कभी भी नहीं चाहूंगा कि मैं जो कवर प्लेट्स प्रोवाइड करके दूं ये कवर प्लेट्स कभी फेल हो जाए। तो आप कहेंगे कि sum of thickness of cover plates ये ज्यादा ही रहे इन प्लेट से, इन प्लेट्स की थिकनेस से, यानी कि इस थिनर वाली से भी ज्यादा हो।
तो अब आप आइडियली डिजाइन किसके लिए कर रहे हैं? आप डिजाइन ऐसे करेंगे, जो भी लोड आ रहा है उसको कैसे डिजाइन करेंगे कि ये जो मेन थिनर प्लेट है ना, ये ना फेल हो जाए, ये ना फेल हो जाए, इसके अकॉर्डिंग डिजाइन कर रहे हैं। और वैसे हमने क्या लिखा कि टी की वैल्यू जो हम कंसीडर करेंगे वो टी की वैल्यू कैसे कंसीडर करेंगे, मिनिमम ऑफ थिकनेस ऑफ या तो मेन प्लेट जो है उनमें से थिनर प्लेट और thickness of thinner main plate या फिर sum of cover plates, cover plates की थिकनेस का जो सम है उसके बराबर हम कंसीडर करते हैं। डन। अब गेज लेंथ में देखना हो तो गेज लेंथ में जितनी आपके पास आ रही है वही हम ऑब्जर्व कर लेते हैं। अब आती है कि अगर आपको ये पता लग चुका है कि टोटल एक रिवेट की स्ट्रेंथ कितनी है, मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, कितने आपके पास रिवेट्स हैं तो इतना लोड वो रेजिस्ट कर सकते हैं। या दूसरी भाषा में अगर हम बोलें कि अगर आपको पता है कि एक्सटर्नल लोड जो आने वाला है वो कितना आने वाला है, 1000 किलो न्यूटन लेटस से, और अगर ये भी पता है आपको कि एक रिवेट जो है वो शियरिंग के अंदर और बियरिंग के अंदर, शियरिंग के अंदर वो लोड जो है वो बियर कर सक, लोड जो है वो रेजिस्ट कर सकती है लेट से 80 किलो न्यूटन और बियरिंग के अंदर 100 किलो न्यूटन। तो आप क्या कहेंगे कि आपकी रिवेट जो है वो शियरिंग में ही फेल हो जाएगी, बियरिंग में फेल होने से पहले 80 किलो न्यूटन का लोड आने से पहले ही वो किसके अंदर फेल हो जाएगी, शियरिंग के अंदर फेल हो जाएँगी। तो यही इसकी रिवेट वैल्यू हो जाएगी। तो आरवी जो होगी इनका मिनिमम जो है वो उसे कहेंगे कि वो रिवेट वैल्यू है, इन दोनों का मिनिमम जो होगा वो रिवेट वैल्यू होगा। अब इतना लोड टोटल एक्सटर्नली उस स्ट्रक्चर के ऊपर आ रहा है, कितने रिवेट्स की जरूरत है हमें, नंबर ऑफ रिवेट्स रिक्वायर्ड, वो कैसे बताएँगे कि कितना लोड आ रहा है अपॉन एक रिवेट कितना बियर कर सकती है, कितना लोड आ रहा है अपॉन एक रिवेट की जो वैल्यू है वो, तो आपके पास यहाँ पर आ जाएगा इतनी नंबर ऑफ रिवेट्स की आपको जरूरत है। Bearing fail, bearing failure of rivet के अंदर रिवेट का क्रॉस सेक्शन इलिप्टिकल हो जाता है, चपटा हो जाता है। समझ में आया यहाँ तक? नंबर ऑफ रिवेट्स ऐसे बता सकते हैं। दूसरा फेलियर जो आता है जॉइंट का वो किसके कारण से आता है, या तो रिवेट फेल कर जाए शियरिंग में या रिवेट फेल कर जाए बियरिंग में, यानी कि रिवेट फेलियर या रिवेट वैल्यू के अकॉर्डिंग देखते हैं, और प्लेट जो है वो टीयरिंग में फेल हो जाए।
प्लेट जो है वो टीयर हो जाए। जॉइंट का इस तरीके से हम डिजाइन करते हैं कि हमारा जॉइंट जो है उसमें ना तो रिवेट शेयरिंग में फेल हो, ना रिवेट बियरिंग में फेल हो, ना प्लेट टीयरिंग में फेल हो। इन तीन बातों को ध्यान रखते हुए हमारे जॉइंट को हम डिजाइन करते हैं। अब इन तीनों में से जो मिनिमम वैल्यू होगी, इन तीनों में से जो मिनिमम वैल्यू होगी हम कहेंगे उतने हमारे कनेक्शन की, हमारे जॉइंट की स्ट्रेंथ है, उससे ज्यादा लोड ना आए, उससे ज्यादा लोड जो है वो ना आए, उतने हमारी स्ट्रेंथ की। लेट से कि अगर आपके पास रिवेट के अकॉर्डिंग इसकी शियरिंग स्ट्रेंथ जो है ये 80 आई, इसकी बियरिंग स्ट्रेंथ जो है ये 100 आई और इसकी टीयरिंग स्ट्रेंथ जो है ये 70 आई, तो हम कहेंगे कि 70 किलो न्यूटन से ज्यादा लोड नहीं आना चाहिए इस कनेक्शन पे, अदरवाइज ये टीयरिंग में फेल हो गया। इन तीनों में से किसी में भी फेल हो गया तो फेलियर तो आ ही गया ना। तो हम कहेंगे कि minimum of, minimum of shear failure of rivet, bearing failure of rivet, tearing failure of plate, ये हमारे हो जाएगी कनेक्शन की स्ट्रेंथ डिवाइडेड बाय एक ऐसी प्लेट जिसमें कोई होल्स नहीं है, सॉलिड है एकदम, एक ऐसी प्लेट जिसमें कोई होल्स नहीं है, एकदम सॉलिड है। तो इस सॉलिड प्लेट को अगर टीयर करवाएंगे हम तो उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना बन के आता है, उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया बन के आएगा कि इसकी थिकनेस टी इंटू बी, तो हम कहेंगे कि बी इंटू टी तो एरिया आ गया, मल्टीप्लाइड बाय सिग्मा टी या एफ टी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो एक सॉलिड मेन प्लेट जो होती है, सॉलिड मेन प्लेट की इतनी स्ट्रेंथ होती है। तो इन दोनों को डिवाइड कर देंगे हम तो हमारे पास आ जाएगी efficiency. Least value of PS, PB and PT upon strength of solid plate. Generally हम ये कहते हैं कि रिवेट फेलियर बहुत खतरनाक होता है, रिवेट फेलियर हम कभी नहीं चाहेंगे कि रिवेट फेल हो जाए। प्लेट जो है उसके अकॉर्डिंग जो भी स्ट्रेंथ आए रिवेट की ज्यादा ही रहे प्लेट्स की स्ट्रेंथ से, तो इनमें से लीस्ट वैल्यू किसकी आ जाएगी, लीस्ट वैल्यू आ जाती है इसकी, और upon strength of solid main plate इससे हम कंपेयर कर लेते हैं, shearing strength of joint, bearing strength of joint upon tearing strength of joint. Clear? ये आ गए हमारे पास। अब एफिशिएंसी एंटायर प्लेट के लिए लिखनी है तो एंटायर प्लेट के लिए least value of bearing strength of rivet, shearing strength of rivet and tearing strength of plate upon strength of solid main plate. Solid main plate भूल मत जाना। सॉलिड मेन प्लेट का मतलब एक ऐसी प्लेट जिसमें कोई रिवेट्स नहीं लगा रखी, उसके अंदर कोई होल्स नहीं है, उसकी जितनी स्ट्रेंथ होगी टीयरिंग के अंदर वो ऑब्जर्व करते हैं। तो बी में से एनडी को माइनस करेंगे। जनरली हमने कहा इन दिनों में से लीस्ट जो है वो हम कहेंगे कि टीयरिंग स्ट्रेंथ हो। रिवेट फेलियर हम कभी नहीं चाहेंगे।
तो हम चाहेंगे कि पी एस पी बी की वैल्यू पी टी से ज़्यादा हो। अगर पी टी की वैल्यू इन तीनों में से सबसे कम है तो least value of these three यहाँ पर रखी upon strength of solid main plate, ये हम एफिशिएंसी इस तरीके से बताएंगे। अगर हमें बतानी हो किसके लिए, गेज लेंथ के लिए, तो गेज लेंथ के लिए हमारे पास G माइनस डी, सिर्फ गेज लेंथ वाला डायग्राम जो हमने पढ़ा था कि सिर्फ क्रॉस सेक्शन के अंदर ये बीच वाली एक रिवेट जो है इसके अकॉर्डिंग देखना है कि गेज लेंथ में कितना एरिया जो है इसको प्रोटेक्ट करेगा टीयरिंग को। तो G में से ये G डिस्टेंस था हमारे पास, इस G में से D को माइनस किया, फिर T into F T upon G into T into F T, तो हमारे पास सिंप्लीफाई होके G minus D by G। Objective में ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ये वाला तो बहुत ही ज़्यादा, पिच या गेज लेंथ बोल के, ठीक है। अब आते हैं अरेंजमेंट ऑफ रिवेट्स। 30 सेकेंड्स के लिए एक बार आंखें बंद कर लीजिए, एक लंबी सी सांस ले लीजिए। हाँ, इनमें से मिनिमम कंसिडर करेंगे ना हम तो। देखो पहली चीज तो फंडामेंटल हमने देख ही ली कि रिवेट का जो ज्वाइंट का फेलियर होगा, ज्वाइंट का फेलियर या तो रिवेट के फेल होने के कारण, या फिर रिवेट बियरिंग में फेल हुई, या फिर रिवेट शेयरिंग में फेल हुई, या प्लेट टीयर हो गई। इन तीन कारणों से प्लेट जो ज्वाइंट हमारा है वो फेल हो जाएगा। तो हम कह रहे हैं हम नहीं चाहेंगे रिवेट फेलियर हो, क्योंकि रिवेट फेलियर होने के कारण क्या हो जाता है कि अगर एक रिवेट फेल हुई तो फिर सारी सीक्वेंस से फेल होंगे, तो हम कभी भी रिवेट फेलियर नहीं चाहेंगे। तो हम कहेंगे कि रिवेट फेलियर ऑफ प्लेट और रिवेट फेलियर ऑफ रिवेट को, जो रिवेट फेलियर को अवॉइड करने के लिए हम कहेंगे उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा ही रहे, ज़्यादा रिवेट्स यूज़ कर लो, more number of rivets use कर लो, जिससे कोई रिवेट फेल ना हो। पिच के अकॉर्डिंग भी बात कर सकते हैं। जनरली हम टीयरिंग देखेंगे। अब देखो, अब कई बार ये कंफ्यूजन हो जाती है कि पिच के अकॉर्डिंग ये गेज वर्ड यूज़ कर लिया, अगर क्वेश्चन में पिच दे रखा हो आपको, टीयरिंग कहाँ से होती है, टीयरिंग कहाँ से होती है? अगर लोड जो लगेगा, अगर ऐसे हमारे पास टू लाइंस ऑफ रिवेट्स हैं जिसमें हर लाइन में तीन रिवेट्स हैं, अब यहां से अगर फोर्स लगेगा तो टीयरिंग कहाँ से होगी? टीयरिंग यहां से होगी ना। तो जब टीयरिंग के अंदर स्ट्रेंथ ऑब्जर्व करेंगे तो टीयरिंग में स्ट्रेंथ ऑब्जर्व की जाएगी यहां से, ऐसे ये वाला सेक्शन देखा जाएगा गेज लेंथ के लिए, इस तरीके से यहां से, इसलिए हम ये वाला सेक्शन देखेंगे। फोर्स इधर से लगती तो उसके अकॉर्डिंग देख लेते हैं। अब बात करते हैं अरेंजमेंट ऑफ रिवेट्स की। अरेंजमेंट ऑफ रिवेट दो तरीके के हो सकते हैं, एक चेन रिवेटिंग हो सकती है हमारे पास, एक डायमंड रिवेटिंग हो सकती है। चेन रिवेटिंग के अंदर सेम यहाँ पर तीन लाइंस हैं तो हर लाइन के अंदर तीन तीन हमने ऐसे प्रोवाइड कर दिए, यानी कि हर सेक्शन के ऊपर सेम नंबर ऑफ रिवेट्स है, हर सेक्शन पर सेम नंबर ऑफ रिवेट्स है, same amount of area available है जो टीयरिंग के अंदर उसको बचाएगा। डायमंड रिवेटिंग की अगर हम बात करें तो डायमंड रिवेटिंग के अंदर फर्स्ट पे एक ही, फिर दो रिवेट्स, फिर तीन रिवेट्स। अब इसके फायदे क्या हैं? इसके फायदे ये हो जाते हैं कि जब फोर्स लगता है तो सबसे आउटर वाली रिवेट्स, आउटर वाले सेक्शन के ऊपर सबसे ज्यादा फोर्स आता है, सबसे पहले इफेक्ट वो करेगा उसको, इसको अफेक्ट करेगा। तो ये प्लेट जो है इसके अंदर यहां ज्यादा एरिया अवेलेबल है जो स्टीयरिंग को रेजिस्ट करेगा, फिर यहां पर उससे थोड़ा कम है, फिर यहां पर उससे थोड़ा कम है। और फायदा क्या हो जाता है कि जब इस प्लेट की टीयरिंग स्ट्रेंथ को यहां पे बात करेंगे तो एरिया ज्यादा अवेलेबल है जो टीयरिंग में इसको बचाएगा, प्लस जब नेक्स्ट वाली एरिया के ऊपर, नेक्स्ट वाले सेक्शन के ऊपर लोड आएगा यहां पर, तो एक रिवेट आरवी के बराबर का लोड ऑलरेडी रेजिस्ट कर चुकी होगी, तो इनकी स्ट्रेंथ जो है वो कितनी होगी, इस सेक्शन की खुद की स्ट्रेंथ, यहां से जो खुद की ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा है वो plus RV. Let us take an example कि 1000 किलो न्यूटन का लोड जो है वो अगर आ रहा था और अगर एक रिवेट जो है वो 80 किलो न्यूटन का लोड बियर कर सकती है यहां वाली, तो हम कहेंगे कि इस इस सेक्शन के ऊपर टीयरिंग में स्ट्रेंथ कितनी होगी कि जितना इस सेक्शन का एरिया बचा मल्टीप्लाइड बाय उसकी टीयरिंग में स्ट्रेंथ प्लस 80 किलो न्यूटन, क्योंकि 80 किलो न्यूटन के बराबर का लोड ये ऑलरेडी बियर कर लेगी उसके लिए। ठीक है, अगर आपको होमवर्क में 10 क्वेश्चन दिए जाएं और आपको पता है कि 5 क्वेश्चन आपका दोस्त भी करके दे सकता है आपको, क्योंकि वो बहुत अजीज है, तो आप टीचर को क्या बोल सकते हैं कि मैं 15 क्वेश्चन करके लाके दे सकता हूं आपको। आपने उसकी स्ट्रेंथ को एक्यूमुलेट कर लिया, आपकी स्ट्रेंथ में वो कंट्रीब्यूट कर रहा है। ठीक है, अब इन चेन रिवेटिंग रिवेट्स जो हैं वो कुछ इस तरीके से अरेंज्ड होती हैं। जो भी एग्जाम्स में डायग्राम हमें देखने को मिलते हैं वो कैसे वाले देखने को मिलते हैं, एक मेन प्लेट ये, दूसरी मेन प्लेट ये, और ऊपर कवर प्लेट एक, दूसरी कवर प्लेट नीचे, और इनके अंदर रिवेट्स, तीन लाइन ऑफ रिवेट इस मेन प्लेट के ऊपर, तीन लाइन ऑफ रिवेट इधर वाली मेन प्लेट की तरफ है यहाँ पर। तो हमें जो डायग्राम्स दिखाए जाते हैं, बनाए जाते हैं, वो सिर्फ इतना होता है, एक तरफ का होता है। पहले पूरा हमने डायग्राम देख लिया, ऑब्जर्व कर लिया। यहाँ पर चेन रिवेटिंग की तरह अंदर इस तरीके से कुछ अरेंजमेंट होता है। 1 1 2 2 3 3 शोज सेक्शंस, इधर side of the joint, joint के दोनों तरफ के सेक्शंस आपको यहाँ पर दिखा रखे हैं कि ये 1 1 सेक्शन, 2 2 3 3, इस तरफ से 1 1 2 2 3 3। अब जो 1 1 सेक्शन होता है वो मेन सेक्शन होगा क्रिटिकल, जो मेन प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन होगा। अब अगर लोड पी यहां से आया, अब आप ऐसे समझ लीजिए कि जब आप कोई, कोई हिस्टोरिकल मूवी देख रहे हैं आप, जिसके अंदर कोई किला है जिस पर अटैक हो रहा है, तो सबसे पहले दुश्मन आएगा, तो लोड सबसे पहले आएगा, तो कहां पर आएगा, किसकी तरफ आएगा, सबसे पहले आउटर बुक्स में एक लाइन लिखी होती है कि आउटर सेक्शन जो है वो क्रिटिकल होता है मेन प्लेट के लिए, तो हमें समझ नहीं आ पाता क्योंकि डायग्राम इतना बना होता है, सिर्फ इस तरफ वाला, एक तरफ वाला, तो हम ये वाला आउटर है या ये वाला आउटर है, जबकि एक्चुअल में एक्चुअल पिक्चर क्या है कि आपने एक मेन प्लेट यहाँ, दूसरी मेन प्लेट ये ग्रीन कलर से यहाँ, इनके ऊपर एक कवर प्लेट यूज कर रखी है, तो ये वाला आउटर है। इस तरफ से देखेंगे तो ये वाला आउटर है, ये वाला इनर, ये वाला इनर। तो हम इतना सा डायग्राम ऑब्जर्व करते हैं तो ये इनर होगा या आउटर होगा। तो मेन प्लेट के ऊपर जब लोड आएगा, लोड आएगा जब, तो लोड यहाँ से ऐसे आ रहा है, तो लोड सबसे पहले कहाँ अटैक कर रहा है, लोड सबसे पहले सेक्शन वन वन पर अटैक कर रहा है। तो हमें ये इंश्योर करना होगा कि सबसे पहले वन वन ही फेल ना कर जाए। हमें क्या इंश्योर करना होगा कि सेक्शन वन वन फेल ना करे, तो सेक्शन वन वन क्रिटिकल होगा। फिर लोड किसके ऊपर जाएगा, टू टू पर जाएगा। फिर लोड किस पर जाएगा, थ्री थ्री पर जाएगा। तो क्रिटिकल सेक्शन मेन प्लेट के लिए वन था, और फिर उसके बाद टू, फिर उसके बाद थ्री। कवर प्लेट पर लोड कैसे ट्रांसफर होगा, पहले लोड यहां गया, अब लोड जाएगा ऊपर। जैसे ऐसे मान लीजिए कि दुश्मन किले के अंदर घुस चुका है, अब वो जा रहा है किसके ऊपर, जो किले की दीवारें हैं या ऊंचे वाले जो मकान है वहां पर जा रहा है। तो अब ये फर्स्ट फ्लोर पर जा रहा है। जब ये फर्स्ट फ्लोर पर चला गया तो सबसे पहले किस पर जाके अटैक करेगा, सेक्शन थ्री थ्री पर। यानी कि क्रिटिकल सेक्शन कवर प्लेट के लिए कौन सा होगा, थ्री थ्री होगा। फिर लोड किस पे जाएगा, टू टू पे। फिर किसके ऊपर जाएगा, वन वन के ऊपर जाएगा। इस तरीके से कुछ यहाँ पर। तो मेन प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन वन वन, यहाँ से प्लेट फेल नहीं होनी चाहिए मेन की अगर बात करेंगे। और कवर प्लेट के लिए बात करेंगे तो थ्री थ्री पे वो फेल नहीं होनी चाहिए। इसीलिए हम बोलते हैं critical section for main plate will be outermost. तो चाहे इस तरफ से वन वन देख लीजिए, चाहे इस तरफ से वन वन देख लीजिए। कवर प्लेट के लिए इनर वाला यानी कि ये वाला थ्री थ्री वाला section. Strength of main plate अगर आप बताते हैं, अब यहां पर ये ध्यान से देखिएगा, स्ट्रेंथ ऑफ मेन प्लेट कैसे ऑब्जर्व कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, चेन रिवेटिंग की बात कर रहे हैं। मेन प्लेट के लिए स्ट्रेंथ जो आपको बतानी है सेक्शन वन वन के ऊपर, वन वन सेक्शन को साइड से देखेंगे तो ऐसा, टॉप व्यू से देखेंगे तो ऐसा दिख रहा है। यहां पर ये क्या दिख रहा है आपको, टॉप व्यू दिखाई दे रहा है। तो टॉप व्यू के अंदर अगर आप देखते हैं, इस सेक्शन को देखो, इस सेक्शन को थोड़ा सा थ्री डी में ऑब्जर्व कर लीजिए, कुछ यूं ऐसे देख लीजिए। अब जब आप इन प्लेट्स को देखते हैं तो इन प्लेट के अंदर यहां पर कितने होल्स हैं, तीन। Width of the plate minus three holes, तो three D into T into F T, ये आ गया। सेक्शन टू टू पर देखेंगे तो भी बी माइनस थ्री डी, क्योंकि टू टू के ऊपर भी तीन ही होल है, थ्री थ्री पर भी तीन ही होल है, तो बी में से थ्री डी माइनस करेंगे, इंटू टी करेंगे, इंटू एफ टी करेंगे। लेकिन जब लोड आया इसके ऊपर, जब लोड फर्स्ट सेक्शन के बाद सेकंड सेक्शन के ऊपर आया, तो वही एग्जांपल जो मैंने आपको बताया, आप खुद अगर दस क्वेश्चन कर सकते हैं और आपका दोस्त आपको पांच और करके दे सकता है आपका, तो आपकी कैपेसिटी कितनी बन जाती है, आपकी स्ट्रेंथ बन जाती है कि मैं पंद्रह क्वेश्चंस कर सकता हूं। वैसे ही इस सेक्शन पर फेलियर कब आएगा, जब जितनी इसकी खुद की स्ट्रेंथ है वो जब जितनी इसकी खुद की स्ट्रेंथ है वो प्लस कुछ लोड जो है वो ऑलरेडी आगे जो रिवेट्स थी उन्होंने रेजिस्ट कर लिया, तो जब इतना लोड आएगा तब इसका फेलियर आएगा, यानी कि इतनी उसकी स्ट्रेंथ है। सेक्शन थ्री थ्री की अगर हम बात करें तो सेक्शन थ्री थ्री पर जो नेट एरिया होगा जो इस प्लेट की टीयरिंग को बचाएगा वो उसकी खुद की स्ट्रेंथ, लेकिन सेक्शन थ्री थ्री फेल कब होगा? जब उस पर इतना लोड आएगा कि वो खुद जो रेजिस्ट कर सकता है वो प्लस इन सिक्स रिवेट ने जितना रेजिस्ट कर लिया वो, इससे ज्यादा अगर लोड आएगा तब वो फेल होगा। यानी कि इसकी स्ट्रेंथ कितनी है, जितना उस सेक्शन पर वो खुद रेजिस्ट कर सकता था प्लस इससे आगे जो रिवेट्स प्रेजेंट है जिन्होंने उस लोड को रेजिस्ट किया होगा, कुछ लोड रेजिस्ट किया होगा, कितना रेजिस्ट किया होगा, सिक्स टाइम्स आरवी या फिर जितनी रिवेट्स यहां पर प्रेजेंट है। ये समझ में आ गया सबको? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अगर हम डायमंड पैटर्न के अंदर, डायमंड पैटर्न में अगर आप देखते हैं तो सेक्शन वन वन, अब एक तरफ की इमेज ही देखी हमने, इस तरफ की, यहां से लोड जो है वो इस तरफ लग रहा है, लेफ्ट साइड वाला ही हमने देखा, यहां से लोड लग रहा है। अब मेन प्लेट के लिए फिर से क्रिटिकल सेक्शन आउटर वाला या सेक्शन वन वन या सबसे पहले जहां पर लोड आ रहा है, तो ये सबसे क्रिटिकल मेन प्लेट के लिए, फिर कम, फिर कम, और कवर प्लेट के लिए थ्री थ्री वाला क्रिटिकल हो जाएगा। अब अगर आप बात करेंगे स्ट्रेंथ ऑफ मेन प्लेट की, स्ट्रेंथ ऑफ मेन प्लेट की इस सेक्शन के ऊपर, तो यहां पर मेन प्लेट जो है उसकी जो भी विड्थ है, मैंने थोड़ा सा इसको ट्रेपेजॉइडल दिखा दिया मेन वाले को, आप रेक्टेंगुलर मान लीजिएगा, जो भी इसकी विड्थ है बी, उसमें से माइनस करेंगे वन डी को, into T into F T, ये आ जाएगा हमारे पास। इसकी अगर हम बात करेंगे तो यहां के लिए दो होल्स माइनस करेंगे, यहां के लिए अगर हम बात करेंगे तो हम क्या कहेंगे, इसके लिए देखते हैं, यहां के लिए स्ट्रेंथ जो लिखी जाएगी वो कैसे लिखी जाएगी, वन वन सेक्शन के लिए कहेंगे कि बी में से एक डी को माइनस करो, इंटू टी करो, इंटू एफ टी कर दो। फिर इसके लिए बात करेंगे सेकंड सेक्शन पे, तो बी में से अब यहां पर दो होल्स हैं तो टू डी माइनस करो, इंटू टी करो, इंटू एफ टी करो। क्या इतने लोड के ऊपर ये फेल होगी? नहीं, इससे ज्यादा भी रेजिस्ट कर सकते हैं। कितना, कि जितना ये खुद ने रेजिस्ट किया प्लस एक रिवेट ने कुछ लोड रोक लिया होगा तो आरबी के बराबर। फिर सेक्शन थ्री थ्री पे जाते हैं तो बी में से कितने होल्स माइनस करने हैं, three into T into F T. क्या इस लोड के ऊपर ये फेल होगी? नहीं। जब इस सेक्शन पर इतना लोड आएगा कि इसकी खुद की स्ट्रेंथ प्लस इससे आगे तीन रिवेट्स प्रेजेंट है जिन्होंने उस लोड को रोक लिया होगा इतने बराबर, कितना लोड रोक लिया होगा उन्होंने, थ्री टाइम्स आरवी के बराबर लोड रोक लिया होगा। ये आपको यहां पर इस तरीके से देख सकते हैं। सिमिलरली कवर प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन होगा थ्री थ्री, तो सबसे पहले लोड आएगा यहां पर। कवर प्लेट के लिए सबसे पहले लोड कहां से आएगा, यहां से, तो बी में से थ्री डी को माइनस करेंगे into T into F T, लेकिन सिर्फ इतनी रहेगी, यहाँ आरवी ऐड नहीं होगा अभी क्योंकि लोड सबसे पहले यहीं आया है। फिर टू टू पे जाएंगे तो टू टू पे जाते वक्त बी में से टू डी को माइनस करना है, into T into F T करना है। जब लोड कवर प्लेट पर इस तरफ से आ रहा होगा तो इन तीन रिवेट्स ने थ्री आरवी के बराबर लोड को रोका होगा। तो ये सेकंड सेक्शन फेल कब होगा, जब इसकी खुद की स्ट्रेंथ जितनी थी उसके बराबर लोड प्लस इन तीन रिवेट ने जितना लोड रोक लिया होगा इसके बराबर जब लोड आएगा तब ये सेक्शन टू टू फेल होगा। तो इसकी स्ट्रेंथ इतनी आती है। इसी तरीके से आप वन वन का भी लिख सकते हैं। ट्रायंगुलर स्क्वायर पैटर्न सेम, ये होमवर्क के अंदर आप खुद से भी लिख के देख लीजिएगा। वन वन सेक्शन मेन प्लेट के लिए देखें, अगर मेन प्लेट के लिए क्रिटिकल ये होगा तो क्रिटिकल यहां से बी में से एक डी को ही माइनस करना है, into T into F T, ये कर दिया हमने। टू टू की बात करेंगे तो टू टू के लिए बी में से टू डी को माइनस करेंगे into T into F T, और एक रिवेट इससे आगे प्रेजेंट थी जिसने कुछ लोड रोक लिया होगा आरवी के बराबर। फिर सेक्शन थ्री थ्री में B minus two D into T into F T, इतना तो ये खुद सेक्शन रेजिस्ट कर लेगा और इससे आगे तीन रिवेट्स प्रेजेंट है जो थ्री आरवी के बराबर लोड रोक लेंगी। फोर फोर कब फेल होगा, जब इसकी खुद की स्ट्रेंथ बी माइनस एक ही है यहां पर होल, तो B minus D into T into F T plus इससे आगे पांच रिवेट और है वो फाइव आरवी के बराबर लोड तो वो रोक लेंगी और कुछ ये करेगा तो इतना लोड जब इसके ऊपर आएगा तब जाके वो फेल होगा, यानी कि इसकी स्ट्रेंथ इतनी है। क्लियर। फिर आते हैं कुछ कोड के प्रोविजन, एक बार मैं आपको शो कर देता हूं, होमवर्क में ये आपको याद रख के लाने हैं। बाकी इससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो हैं वो हम करेंगे शाम की क्लास में six P M eight P M. आप वीडियो पॉज कर करके इनको एक बार रीड कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए यहाँ तक, यहाँ तक स्पेसिफिकेशंस आपको याद करके आना है यहाँ तक, ठीक है। ओके, अगर आपने इस सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, आप इसे शेयर भी कर सकते हैं और साथ ही साथ में कमेंट करके बता भी सकते हैं हमें सेशन ख़त्म होने के बाद आपको ये सेशंस कैसे लगते हैं। आपके वैल्यूएबल फीडबैक्स, सुझाव, कंप्लेंट्स जो भी है वो आप सब बता सकते हैं, हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, because your opinion matters a lot. And thank you so much. अगर civil 101 पर नए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है और इस सेशन को भी लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ में आप civil 101 को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। Unacademy की ऐप इंस्टॉल नहीं किया तो वो कर लीजिए, इनवाइट कोड Sandeep double one use कर सकते हैं आप, जिससे आप फ्री सेशन जो है हमारे Unacademy के वो आप सारे देख पाएँ। Thank you so much, take care, bye bye.